जियोतिर आदित्य सिंध्या के पीछे पीछे कॉंग्रेस पार्टी छोड़कर विधाईकी से इस्तीफा देकर भारतिय जनता पार्टी में शामिल हुई इमर्ती देवी आए दिन अपने बयानों को लेकर सुर्खियां बतोरती हैं इमर्ती देवी को शिवराज सिंग चोहान की सरकार में महिला बाल एवं विकास मंत्री बनाया गया है इमर्ती देवी उपचुनाव में अगनी परिक्षा देंगी उप्चुनाव में कड़ी परिक्षा इमर्ती देवी की होने वाली है जहां एक तरफ वो अपनी जीत को लेकर पूरी तरह से आश्वस्थ हैं वहीं दूसरी तरफ एक बार फिर से इमर्ती देवी ने कमलनाथ सरकार को खरी-खरी सुनाई है बीते दिनों गुना जिले में हुई घटना पर अफसोस जाहिर करते हुए इमर्ती देवी ने कहा दोशियों को कड़ी सजा मिलेगी कॉंग्रेस पर पलटवार करते हुए इमर्ती देवी कहती है अनुसुचित जाती जन जाती विरोधी तो कॉंग्रेस है मैंने इस बात को स्वयम महसूस किया है मंत्री होने के बाद भी पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने मुझे कभी सम्मान से बैठने के लिए कुरसी तक नहीं दी क्योंकि मैं अनुसुचित जाती से आती हूँ अनुसुचित जाती जनजाती वर्ग पूरी तरह से भाजपा के साथ है भाजपा ने वास्तविक्ता में इनके हित्व में कई कारे किये हैं जिसका परिणाम उपचुनाव में सभी को मिल जाएगा ये आवास भाजपा सरकार ने दिये है कवलनाच से इमर्ती देवी सवाल करती हुई कहती है कॉंग्रेस स्वयम को वोटों के खातिर दलित हितैशी बता रही है अगर उन्हें इस वर्ग की इतनी चिंता थी तो सवा साल में दो अप्रेल की हिंसा में दर्ज हुए प्रकरण वापस क्यों नहीं लिये गए दिग्विजे सिंग के स्थान पर फूल सिंग बरेया को राज्यसभा क्यों नहीं भेजा गुना की घटना के बाद सीम शिवराज सिंग चोहान ततकाल एक्शन लेते हुए ADGP कलेक्टर वा SP को हटा चुके हैं दोशियों के खिलाफ कारेवाही करने के लिए उच्च स्तरिये कारेवाही की जा रही है प्रदेश कॉंग्रिस के कारेवाहक अध्यक श्राम निवास रावत ने भी मीडिया से चर्चा करते हुए भाजपा को अनुसुचित वर्ग विरोधी करार दिया इमर्ती देवी ने सीधे तोर पर कह दिया है कि यहां गलती हमेशा से कमलनात ने की है भारतिय जंता पार्टी जाती के आधार पर भेधाव नहीं करती इमर्ती देवी कहती है पूर्व मुख्य मंत्री कमलनात से बात तो दूर हम उनके साथ में खड़े भी नहीं हो सकते थे शिवराज सिंग चौहान तो बात भी करते हैं साथ बैथाते भी है कॉंग्रेस में चल रही उथल पुथल की वज़ा है सही फीडबैक नहीं होना जिसे किसानी से लेना देना नहीं है वो किसान की समस्या क्या समझेंगे पुराने मुख्य मंत्री यानि कबलनात अच्छे होते तो क्यूं छोड़ कर आते नए मुख्य मंत्री अच्छे हैं इसलिए हम भाजपा में आए हैं दोनों में कौडी मोहर का अंतर है पूर्व मुख्य मंत्री तो उद्योग पती थे व्यापारी थे उन्हें फर्क नहीं पड़ता था किसानों से छोटे व्यापारी की समस्या से लेकिन नए मुख्य मंत्री यानि शिवराज सिंग चोहान किसान के बेटे हैं वो अच्छे से जानते हैं हम कई बार उनके साथ बैठे हैं वो अच्छे हैं SPN 9 Newsroom से मेघा की रिपोर्ट